अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. चलिए reuse करते हैं Cold drink की इस बॉटल को। ये प्लांटर भी टेन मिनट में रेडी हो जाएगा बिना किसी खर्च के। एक लीजिए कटर या फिर सीज़र, और जिससे हमें सिर्फ इसके कैप वाला पोर्शन कट करना है। इसके बाद आपको तीन या चार इंच तक लेते हुए फोर पार्ट में इस तरह से कट लगाना है। आप मार्कर या स्केच की हेल्प से निशान लगाकर भी कट कर सकते हैं। वैसे तो ये ऐसे भी हो जाता है। अब इसको अपोजिट साइड में फोल्ड करना है और इसको लीफ के शेप में कट करना है। आप इसमें चार से ज़्यादा petals भी बना सकते हैं, पाँच और छः भी बना सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। अब इस पेटल में कट्स लगाने के लिए आपको इस तरह से कॉर्नर कॉर्नर पर थोड़ा थोड़ा सा काट देना है ताकि लीफ फोल्ड हो जाए। इसको बीच सेंटर से फोल्ड करेंगे हम, और अगर आप फोल्ड करके नहीं काटना चाहते हैं तो ऐसे भी कट कर सकते हैं, ग्रास की तरह महीन महीन। चारों पत्तियों का शेप में हमने क्लियर कर दिया है। ये देखिए कितना क्यूट लग रहा है। इसके बाद हम बीच से इस तरह से फोल्ड करेंगे। आप अपोजिट साइड में नीचे की तरफ फोल्ड कर सकते हैं, लीफ को जैसा शेप देना चाहें उस तरफ से आप इसको फोल्ड कर दीजिए। और वन एम एम या फिर आप जितना भी बारीक कट लगा सकें उसको सेंटर से थोड़ा छोड़ते हुए इस तरह से कटिंग कीजिए पूरे लीफ के लास्ट तक। हमने कट कर लिया है, अब इसको हम सीधा कर लेते हैं। इसी तरह से बाकी तीनों petals को भी हम कट कर लेंगे। ये प्लांटर बहुत क्यूट है और इसमें हम बिना मिट्टी के ही प्लांट लगाएंगे। तो ये देखिए ग्रीनरी तो ये ऐसे भी ऐड कर रहा है क्योंकि इसको पेंट करने की ज़रूरत नहीं है। इस खूबसूरत से प्लांटर में आपको भर लेना है पानी। ड्रेनेज होल इसीलिए हमने नहीं बनाए हैं। और इस ग्रीन लीफ वाले प्लांटर में हमने purple heart के प्लांट को यूज़ किया है। इस तरह के प्लांटर में आप wandering Jew, money plant, syngonium जैसे पानी में चलने वाले प्लांट्स भी ग्रो कर सकते हैं। इस समर में, इस गर्मी में आप ये खूबसूरत प्लांटर ज़रूर बनाइए जिसकी पत्तियां कभी बर्न नहीं होंगी और पानी में रखा प्लांट कभी सूखेगा नहीं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़।